दोस्तों हम सभी के मुबाइल में मलब काफी सारे एप्स पड़े होते हैं ऐसे में काफी सारे एप्स के साथ प्रोब्लम यह आ जाती है कि कौन सा एप्स जो है आपकी प्राइवेसी के साथ छेडखान कर रहा है वो हमें पता नहीं चलता है iOS 40 में काफी कमाल का फीचर है कि अगर कोई एप्स आपके माइक्रोफॉन या केमरा को एक्सेस कर रहा है तो आपको एक लाइट मलब इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा आपकी मोबाइल स्क्रीन पर स्टेटस वार में तो कुछ इसी तरह का फीचर अगर आप अपने Android मोबा इसी तरह से अगर आप यहां पर गूगल वॉइस सर्फ जो है उसे अक्टिवेट करते हैं तो यह देखी यहां पर और आंज इंडिकेटर जो है वो यहां पर यहां पर यह सो कर रहा है कि आपका जो माइक्रोफॉन है उसकी एक्सिस ली जा रही है तो दोस्तुन जैसा कि आ यहां पर मेरे पास है यह Redmi का एक mobile और यहां पर मैं आपको दिखाता हूँ एक काफी कमाल का feature इसके लिए आपको जाना है प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर पर जाने के बार आपको यह वाला जो एप्लिकेशन है इस एप्लिकेशन को आपको इंस्टाल कर लेना है मैंने इस्टाल कर रखा है अब यहां पर देखे जैसे आपको इसे ओपन कर लेना है तो देखे यह कुछ इस तरह से आपको जो इसकी इस एप की main screen है वो कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी तो दूस्तों इस एप के अंदर आपको green and orange indicator देखने को मिल जाएंगे green का मतलब है कि camera की access हो रही है और orange का मतलब है कि microphone की access हो रही है तो यहां पर location भी आप set कर सकते हैं आपको left में करना है, top left में करना है, top right में करना है तो आप यहां पर select कर लिजे और जो access dot के बगल में यह option है उसे आपको enable कर देना है उसके लिए आपको जाना पड़ेगा accessibility में, accessibility में फिर आपको more downloaded service में जाना है उसके बाद आपको जाना है access dots पर और यहां पर जो toggles है उसे on कर देना है जैसे आपको यह toggle on हो जाता है तो मतलब यह जो आपका application है activate हो गया है इसके लावाद दूस्तों इस app में access dots में अगर आप log access करना चाहें कि किस app ने आपके camera को microphone को background में access किया है तो वो आप यहां से check कर सकते हैं यह जो application है दोस्तों access dots यह जो है android अगर आपका version 7 या 7 plus है तो आप इसे use कर सकते हैं बैसे अभी भी इसकी testing चल रही है अभी भी under development stage में है तो सभी devices पर test नहीं किया है पर मैंने अपने Realme और Redmi Note 7 Pro दोनों mobile पर test किया है तो आज किस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही और अविर करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को like कर दीजे, share और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को भी subscribe कर लीजे तरे तो